चलिए आज बनाते हैं एकदम यूनिक स्टाइल से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी paneer chilli Maggi. अगर आपको मैगी खाना पसंद है तो मैगी आपका मूड ही बना देगा। तो चलिए शुरू करते हैं। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों। तो बहुत ही टेस्टी मैगी बनके तैयार होती है। यहाँ पर हमने एक पतीले में पानी गर्म कर लिया है। ये दो कप पानी है। एक छोटी चम्मच नमक डाल देते हैं और एक छोटी चम्मच इसमें तेल डाल देते हैं। इससे मैगी बहुत सॉफ्ट, बहुत नरम बनके तैयार होती है। इसे हमें बॉईल करना है तीन से चार minute low to medium flame पर। पानी एक बार बॉईल होने लगे उसके बाद मैगी डाल दीजिए तो बहुत जल्दी अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाती है, पक जाती है। ये देखिए, मैगी को ज़रा सा भी टाइम नहीं लगता है सॉफ्ट होने में। तो एक बार बॉईल होने लगे पानी पानी बॉईल होने लगा, गैस बंद करके इसको पानी को निकाल लेंगे। तो वापस से पैन रखे हैं गैस पर, उसमें हम दो चम्मच तेल डाल देंगे और थोड़ी सी कटी हुई लहसुन, थोड़ा सा कटा हुआ अदरक और दो हरी मिर्च कटी हुई ऐड कर देते हैं पैन में। अब इसे हम थोड़ा सा रोस्ट करेंगे, इसके कच्चेपन निकल जाए। इस तरीके से मैगी ज़रूर बनाइएगा मेरे मेथड से, बहुत ही अच्छी लगेगी, बच्चे बड़े सब खाएंगे खुश होकर। नई स्टाइल में मैगी हमने बनाना आज बताया आपको। तो यहाँ पर दो मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने बारीक बारीक कट कर करके ले लिया है। इसे भी ऐड कर देंगे पैन में और इसे भी अच्छी तरीके से भून लेंगे। हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक प्याज का कच्चापन निकल जाए, इतना हमें भुनना था। तो फ्रेंड्स लीजिए, हमारी प्याज भुन चुकी है। अब इसके अंदर हमने थोड़े से शिमला मिर्च लिए हैं, लाल और पीली शिमला मिर्च है जो छोटे छोटे पीस में मैंने काटे हैं, इसे भी ऐड कर देते हैं। ये थोड़ा सा स्वीट कॉर्न मैंने बॉईल करके ले लिया है, इसे भी ऐड कर देते हैं। यहाँ पे छः से सात क्यूब्स पनीर लिए हैं, ये भी मैंने तेल में थोड़ा सा फ्राई कर लिया था, सेलो फ्राई, इसे भी ऐड कर देते हैं। अब यहाँ पर जाएगा एक बड़ा चम्मच vinegar, दो बड़े चम्मच dark soya sauce, एक छोटी चम्मच red chilli sauce, एक बड़ा चम्मच tomato ketchup. सॉस आपको जो पसंद है, Schezwan sauce, green chilli sauce, ये भी डाल सकते हैं।
सॉस को मिक्स करते हुए सब्जियों को हम दो तीन मिनट तक पका लेंगे। मीडियम फ्लेम पर। चाइनीज़ डिश जो होती है हाई फ्लेम पर बनती है। तो यहाँ स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। नमक डालते हुए ध्यान रखिए, सॉस में भी नमक होता है, तो नमक का ध्यान रखते हुए नमक डालना है। यहाँ पर हमने लिया है एक बड़ा चम्मच corn floor powder. अब इसमें थोड़ा सा दो तीन चम्मच पानी, ठंडा पानी मिलाकर इसको मिक्स कर लेंगे। इसमें कोई लम्स ना रहे। इसे पैन में डाल देते हैं। अब इन सबको मैं दो से तीन सेकंड और पकाऊंगी अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए। सॉस हमारा पकने लगे हैं, सब्जियां भी पकने लगी हैं। अब इसमें हम मैगी का टेस्ट मेकर जो आया था, मैगी के अंदर रहते हैं मसाले, ये डाल देते हैं दोनों पैकेट। हम दो पैकेट मैगी बना रहे हैं, chilli paneer Maggi. Chilli paneer recipe तो आप बहुत खाए होंगे सब्जी। इस तरीके से चिली paneer मैगी बनाकर ज़रूर खाइएगा, बहुत पसंद आएगी। इसमें थोड़ी सी हरी धनिया डाल देते हैं कटी हुई। आपके पास अगर हरी प्याज है तो उसकी पत्ती भी काट कर डाल सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे बॉईल की हुई मैगी। तो ये देखिए हमने बॉईल करके लिया था और जब पानी को अलग किया तो डायरेक्ट मैंने मैगी पर ठंडे पानी डाले थे तीन चार कप। तो मैगी जो है चिपकी नहीं रहती है, ठंडा पानी डालने से मैगी एकदम अलग-अलग हो गई है। इन सबको हम मिक्स करते हुए चलाएंगे अच्छी तरीके से। अब गैस का फ्लेम जो है हाई कर लेंगे। हम ड्राई मैगी बना रहे हैं। इसे दो फॉग लीजिए, उससे फटाफट मिलाइए या फिर दो स्पैचुला लेकर दोनों हाथ से मिलाइए, तभी अच्छी से मिलती है, मिक्स होती है मैगी वेजिटेबल में। इसे थोड़ा लटपट कर देते हैं, एकदम अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। मैगी अच्छी तरीके से मिक्स हो चुकी है। अभी थोड़ा सा इसको हम उलट पलट करके देख लेते हैं। थोड़ी सी हरी पत्ती डाल देते हैं धनिया की। तो लीजिए फ्रेंड्स, गर्मा गर्म चिली paneer मैगी बन के तैयार है। इस मैगी को एक लाइक तो बनता है। ये देखिए कितनी टेस्टी मैगी बनके तैयार है।
आप इसे बनाकर शाम को छोटी मोटी भूख में खा सकते हैं। बच्चे जिद करते हैं मैगी खाने की तो उनको भी बनाकर आप दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। बाय दोस्तों।